bihar STET 2023 की बात कर रहे हैं और bihar STET में यानी ये जो परीक्षा के लिए नोटिफिकेशन अभी निकला था वो नौवीं दसवीं जिसको माध्यमिक कहा गया और ग्यारहवीं बारहवीं जिसको उच्च माध्यमिक कहा गया, उसके लिए पात्रता परीक्षा के तौर पे bihar STET के फॉर्म भरे गए थे, जिनका पेपर संभावित है नवंबर में और होकर के रहेगा, पहले से उन्होंने बता दिया है, क्योंकि उनको दिसंबर में जो है और दूसरी भर्ती निकालनी है बीपीएससी के द्वारा। अब इस वीडियो में हम बात करें, बहुत सारे बच्चों ने मुझसे पूछा कि सर bihar STET 2023 के लिए जो एसएसटी है, जो सामाजिक अध्ययन है सर, उसको यूट्यूब पे बिल्कुल फ्री में पढ़ा दीजिए। तो मैंने उनकी बात को माना और हम लोग जो हैं संपूर्ण free classes, totally free classes किसकी, bihar STET के लिए एसएसटी की, वो भी कौन सी एससीईआरटी बेस्ड बिल्कुल स्टार्ट करने वाले हैं अपने इसी YouTube channel SST by Anupam sir पर बिल्कुल फ्री में। पहले कुछ बातों को समझेंगे, क्या-क्या बातें हैं, फिर उसके बाद चीजों को समझेंगे। बीपीएससी का अभी जो एग्जाम हुआ उसके ट्रेंड को और समझें, समझना, और वैसे भी पहले का जो हमारा अनुभव है उसके बेस्ड पर सबसे पहले तो चाहे आप यहाँ पे माध्यमिक की तैयारी कर रहे हो, याद रखना, यानी नौवीं और दसवीं वर्ग की तैयारी कर रहे हो, या फिर आप यहाँ पे उच्च माध्यमिक की तैयारी कर रहे हो। उच्च माध्यमिक का मतलब है कि आप जो ग्यारहवीं और बारहवीं के वर्ग की तैयारी कर रहे हो। इसमें यह तो बिल्कुल मस्ट है कि आपको यहाँ पे बिहार बोर्ड की एससीईआरटी प्लस एनसीईआरटी आपको पढ़नी पड़ेंगी। अब इसमें एक भूल विद्यार्थी करते हैं कि सर माध्यमिक का पेपर हम देंगे तो माध्यमिक के पेपर में तो गुरुजी नौवीं दसवीं तक ही पूछा जाएगा, ग्यारहवीं बारहवीं का बिल्कुल नहीं पूछा जाएगा, या उच्च माध्यमिक में तो केवल ग्यारहवीं बारहवीं का। यह बिल्कुल ऐसा कहीं नहीं लिखा है कि नहीं भैया यही पूछा जाएगा, समझ रहे हो। तो इसलिए कम से कम बीपीएससी के द्वारा जो ये माध्यमिक और जब ये उच्च माध्यमिक स्तर पर जब ये भर्ती होगी, याद रख लीजिएगा, तो उसमें आपको कम से कम एक बेसिक जानकारी होनी चाहिए। और वो बेसिक जानकारी है आपकी कौन सी जानकारी है? बेसिक जानकारी है बिहार बोर्ड की एससीईआरटी और एनसीईआरटी को पढ़ लेना सब्जेक्ट की, चाहे वो एसएसटी के अंतर्गत पढ़ रहे हो या उच्च माध्यमिक में ज्योग्राफी पढ़ रहे हो या उच्च माध्यमिक में हिस्ट्री पढ़ रहे हो, पॉलिटिकल साइंस पढ़ रहे हो, इकोनॉमिक्स पढ़ रहे हो, उसमें यह मस्ट है कि आप एटलीस्ट कम से कम छठवीं से लेकर के बारहवीं तक की एनसीईआरटी और एससीईआरटी दोनों पढ़ें। बीपीएससी का जो भी पेपर हुआ है उसमें भी मैंने यही कहा था, लेकिन बच्चे कह रहे थे कि सर एक बात बताओ, माध्यमिक में नौवीं दसवीं के लिए हम जो है ग्यारहवीं बारहवीं का क्यों पढ़ें, लेकिन सवाल कुछ ग्यारहवीं बारहवीं के स्तर के थे। जो प्राइमरी में थे एक से पांच तक, मैंने उनको छठवीं सातवीं आठवीं नौवीं तक की एनसीईआरटी पढ़ाई। बोले मास्टर पागल हो गए हो आप, तो बताओ नौवीं दसवीं एनसीईआरटी पढ़ा रहे हो, एक से पांच तक में ये थोड़ी ना पूछा जाएगा, लेकिन सवाल पूछेंगे नौवीं दसवीं ग्यारहवीं एनसीईआरटी तक। तो उससे सबक लीजिए। bihar stet के लिए अगर आप तैयारी कर रहे हो, इस bihar stet के लिए तैयारी कर रहे हो, जो मैंने आपको यहाँ पर बताया bihar stet के लिए, चाहे तो आप माध्यमिक लेवल पे तैयारी कर रहे हो, माध्यमिक यानी नौवीं दसवीं, चाहे आप उच्च माध्यमिक स्तर पे तैयारी कर रहे हो, इसके लिए यह बिल्कुल मस्ट है कि आपको छठवीं से लेके बारहवीं तक की बिहार बोर्ड की एससीईआरटी, बिहार बोर्ड की एनसीईआरटी, मतलब बिहार कंप्लीट तो एनसीईआरटी होती है, बिहार राज्य की अपनी एससीईआरटी है, इसको आपको डिटेल में डिटेल में एनालिसिस करते हुए पढ़ना होगा। अब आप उच्च माध्यमिक में तैयारी कर रहे हैं, ज्योग्राफी पढ़नी है तो छठवीं से बारहवीं तक की पहले तो ज्योग्राफी पढ़ो। आप उच्च माध्यमिक में हिस्ट्री, पॉलिटिकल साइंस, इकोनॉमिक्स कुछ भी दे रहे हैं, एससीईआरटी खत्म करो, साथ के साथ एनसीईआरटी खत्म करो। एसएसटी की तैयारी कर रहे हो तो चारों सब्जेक्ट पढ़ने पड़ेंगे, हिस्ट्री, ज्योग्राफी, पॉलिटी, इकोनॉमिक्स, चारों की एससीईआरटी और एनसीईआरटी खत्म करो, ये मस्ट है, इसके बिना कुछ भी नहीं होगा। जो इसकी जो मैंने आपसे कहा कि जो हम फ्री क्लासेस आपके लिए चलाने वाले हैं, वो सब फ्री क्लासेस में भी अगर मैं आपसे बात करूंगा, हम आपको जो पढ़ाएंगे बिहार बोर्ड के लिए, क्लासेस कल से स्टार्ट हो जाएंगी मेरे इस यूट्यूब चैनल पर, जिसका नाम क्या है भैया, SST by anupam sir. यहाँ पर आप इसके लाइव सेगमेंट में आप जाके देखोगे तो कल का इवेंट भी बना हुआ आप देख रहे हो, bihar STET 2023 माध्यमिक पेपर वन वर्ग नौ दस एसएसटी सामाजिक अध्ययन हंड्रेड मार्क्स वाली क्लास। यह जो क्लास है हमारी कितने नंबर की भैया, सौ नंबर वाली क्लास है हमारी। और वर्ग नौ दस के लिए तो मैं एसएसटी करा रहा हूं, लेकिन जो उच्च माध्यमिक लेवल पर, जो उच्च माध्यमिक लेवल पर ज्योग्राफी को पढ़ना चाहते हैं वे भी इस क्लास का आनंद ले सकते हैं, वे भी इसमें पढ़ें, क्योंकि हम इसमें एसएसटी के अंतर्गत सबसे पहले आपको पढ़ाएंगे ज्योग्राफी, और वो भी क्या तक लेके जाएंगे, छठवीं से लेके बारहवीं तक की बिल्कुल डायरेक्ट एससीईआरटी जो बिहार बोर्ड के द्वारा उनकी वेबसाइट पर अवेलेबल कराई गई हैं। देख लेते हैं यहाँ पे, हम यहाँ पे जाएंगे तो बिहार बोर्ड W W dot Bihar S C R T dot in में जब इस पर हम जाएंगे, इस पर क्लिक करेंगे हम, तो क्लिक करने पे आप पाएंगे इसमें कि आपको कंप्लीट तरीके से इन्होंने एससीईआरटी की पीडीएफ फाइल वहां पे दी हुई है। शायद मैंने इसको अलग से भी ओपन किया है, अब ये ओपन हो जाएगा ना। तो ये इसमें इन्होंने क्या किया है, कंप्लीट तरीके से दे रखा है, तो आप उनको बड़े ध्यान से पढ़ भी सकते हैं। खुल के भी आ गया। राज्य शिक्षा शोध प्रशिक्षण परिषद Bihar, state council of educational research and training Bihar, आप इस पर पढ़ सकते हैं। एक से लेके बारहवीं तक की क्लास पढ़िए। क्लास छठवीं से लेके शुरुआत करेंगे। अब क्लास छठवीं में अगर हम देखेंगे सामाजिक आर्थिक जो पॉलिटिकल साइंस है उसका कक्षा छह की एनसीईआरटी, हमारी दुनिया ज्योग्राफी है, अतीत से वर्तमान तक हिस्ट्री है। हम ज्योग्राफी को अगर लेंगे तो अगर हम कक्षा छः की इस ज्योग्राफी को लें तो इसको अगर ओपन करें तो आप देखेंगे इसमें कितने चैप्टर हैं भैया, दस चैप्टर हैं। इसमें कितने चैप्टर हैं, दस चैप्टर हैं। इसमें पहला चैप्टर जो है मैंने पहले से ओपन करके रखा है, क्लास छठवीं का पहला चैप्टर है हमारा सौरमंडल। इसके अंतर्गत पूरी ये थ्योरी दे रखी है। मेरे ख्याल से हम इसको बड़ा भी कर सकते हैं, हम्म ठीक है, इसको हम बड़ा भी कर सकते हैं और इसको बिल्कुल किताब के फॉर्मेट में, अच्छा और भी बड़ा हो जाएगा, बिल्कुल ठीक है, इसको किताब के फॉर्मेट में और हम जो है आपको पढ़ाने का नंबर लगा देंगे ऐसे। हमारा सौरमंडल अध्याय वन, यहां से आप देखेंगे तो बिल्कुल ऐसे जो है चैप्टर भी चेंज हो रहा है। यहां से हम जब भी देखेंगे तो आप देखेंगे तो इस तरीके से क्या हो रहा है, ये चैप्टर भी चेंज हो रहा है। तो इसको हम क्या करेंगे, इसमें आपको कंप्लीट तरीके से कल से पढ़ाने का नंबर लगा देंगे, बिल्कुल डिटेल में कंप्लीट। तो आप इस चैनल को हमारे को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, अपने दोस्तों को भी शेयर कर दीजिएगा, उनको बता दीजिएगा कि अनुपम सर कल से bihar STET के लिए क्लास स्टार्ट कर रहे हैं एसएसटी, वो भी बिल्कुल बहुत ही शानदार रिसोर्सेज के साथ में। तो वीडियो I hope आपको अच्छी लगी होगी, तो कमेंट में SST by Anupam sir जरूर लिख देना और अपने दोस्तों को शेयर कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना। Thank you very much. जय हिंद, जय भारत।